क्या 3rd party ने आपकी जिंदिगी को बर्बाद करके रखा हुआ है क्या 3rd party ने पूरा influence डालके रखा है आपके पार्टनर के उपर और आप से अलग कर दिया है आप से मिलने नहीं देती है 3rd party आपके person 3rd party situation में इस तरीके से फसे हुए है और आप जानना चाहते हो कि वहाँ पर क्या condition है क्या कुछ चल रहे हैं आपके partner और 3rd party के बीच में क्या आपके person अभी भी आपके साथ connected है या नहीं है क्या आपके पास वाफिस आएंगे या नहीं आएंगे चलिए जानने की कोशिश करते हैं इन कार्ज के शुरू कि क्या बता रहे हैं ये कार्ड्स चलिए शुरू करते हैं इस रीडिंग को आप सब लोग अपनी लाइफ में खुश होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे चलिए शुरू करते हैं इस रीडिंग को और देखते हैं क्या बताना चाहते हैं ये कार्ड्स सो अलग अलग डेक्स से हम जाने की कोशिश करेंगे इस डेक्स से हम देखेंगे क्या चल रहा है आपके पास वापिस आएंगे या नहीं आएंगे अगर आपके साथ रेजोनेट कर रही है न तो एनरजी को आपको ब्रेक नहीं करना है वीडियो को लास तक जरूर देखना है अगर आप लोग इस चानल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजेगा सब्सक्राइब करेंगे तो आप टैरो चानल का हिस्सा बन पाएंगे और कार्स के साथ कनेक्ट हो पाएंगी आपकी मैनिफेस्टेशन आपकी विशिस कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा आप जाते हैं अपनी लव लाइफ में करियर लाइफ में पर्सनाल लाइफ में प्रफेशनल लाइफ में और कि स्टार्ट करतें अगा जिट्ना भी आपके साथ रेसेलец करेगा उतना आपको रखना है लाकि को छोड़ेना है all sign reading है, सारे ही sign वालों के लिए ये reading होती है and gender bias reading नहीं है, आप जिस भी gender के हैं, आप के person जिस भी gender के हैं आप इस reading को देख सकते हैं, so एक prayer के साथ मैं इस reading को शुरू करने जा रही हूँ okay, I am happy, healthy, beautiful, smart and a powerful person I want love, peace, money and success in my life so all the divine energies, virginable universe angels, please viewers को बताईए, क्या कुछ है इनके partner और third party के बीच में क्या चल रहा है so, first card आया है, okay, the devil का card, very nice so devil का card सबसे पहले निकल करके आ गया है, Capricorn, Makar राशी सबसे पहले open हुई है Ace of cups का card आया है, Cancer, Pisces, Scorpio, Cartmine, Vistik, राशी हुई है okay, two of sword, Gemini, Libra, Aquarius, Mithun, Dula, Kumbra, राशी three of sword, okay eight of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Vistap, Kanya, Makar, राशी, the hermit का card, last okay, so देखें, यहाँ पर निकल करके आये हैं, देखते हैं, क्या बता रहे हैं यहाँ यहाँ पर devil का card है, so देखों, यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है कि आपके person और third party के बीच में ना, काफी conflicts हैं, काफी जादा problems चल रहे हैं दोनों के बीच में, अगर मैं बात करूँ तो कहीं न कहीं यहाँ पर emotions बहुत जादा हैं, आपके person की तरफ से काफी जादा emotions हैं, इस third party को लेकर के, लेकिन third party ही यहाँ पर एक problem है, ठीक है, third party ही यहाँ पर एक devil है, right, third party ने, या तो कुछ black magic कराया हुआ है, आपके partner के ओपर, या फिर कुछ spell work करवाया हुआ है, या फिर कुछ evil आई है, कुछ तो इस तरीके का इसने आपके partner के ओपर करके रखा हुआ है, जिसकी वज़े से आपके partner का emotion बहुत जादा flow है, इसकी तरफ, ठीक है, आपके partner ने कहीं ना कहीं इसको commitment दिया है, या इसके साथ गए है, और emotionally connect किया है इस third party ने, so बहुत ही devil nature की है, ये third party और यहाँ बहुत जादा problems चल रही है अभी इनकी life में, क्यूंकि आपके जो person है ना, उनकी life में इस तरीके का कुछ ऐसा blockages आये हुए है, कुछ इनकी life में इस तरीके का बदलाव आ रहा है, change आ रहा है, कि इनके जो emotions है ना, वो कही ना कहीं अटक गए है, ठीक है, and काफी कुछ इनकी life में ना problems चल रही है, issues चल रहे है, clarity नहीं है इनकी life में कि क्या चल रहा है, क्योंकि third party ना, इसके अपने personal reasons की वज़े से, यहाँ आपके person को emotionally connect किया हुआ है, इसने, ठीक है, and आपके person यहाँ पर ना, काफी जादा उनको तक जितना भी दे रहे हैं, third party को, जो भी कुछ पैसा दे रहे है, या time दे रहे है, emotions दे रहे है, जो कुछ भी अपनी third party को दे रहे है, इनको समझ में आ रही है, यह जितना भी दे ले, इस third party का पेट नहीं भर रहा, ठीक है, इसको हमेश, इसको मतलब आपके person ना, वो इसकी wish fulfillment के लिए, इसको सब कुछ देने के लिए, कहीं न कहीं पूरे दिन, रात मेहनत कर रहे हैं, इनको यह समझ में आ रहे हैं कि यह कुछ भी कर लेना, यह third party खुश नहीं होने वाली है, क्योंकि एक को struggle है, आपके person struggle कर रहे है, financially, right, and जो financially struggle का मतलब है, कि materialistic है, दिमाग जो इस third connection किया है, पैसो के वज़े से, और आपके जो person है, वो इसको दिये जा रहे है, दिये जा रहे है, पर इस third party का पेट नहीं भर रहा है, इसको खतम नहीं हो रही है, इस third party के साथ तकलीफ हो रही है, प्लस आप, आपकी जो एक purity थी न, वो चीज़ इनको समझ में आ रही है, कि आपके साथ जो भी एक रिष्टा निभाया है, आपने इनके साथ, वो एकदम प्योर था, वो दोनों बातों को सोच करके, आपके बारे में, और third party को सोच करके न, इनको बहुत जादा तकलीफ हो रही है, कि इनके emotions तो कहीं है ही नहीं, मतलब third party के emotions त ठीक चलती रहेगी, अगर पैसा आपके partner ने देना इसको बंद कर दिया, वही पर ये third party कहीं न कहीं, distance maintain कर लेगी, दूर हो जाएगी, अब आपके partner को यहाँ पर चीजों की clarity मिलने लगी है, इनको समझ में आने लगा है, कि ये third party तो सिर्फ और सिर्फ लालची है, ठीक है, दिले दिले, और बहुत जादा आपके partner ना कहीं ना कहीं अभी problem में फस गए है, बहुत अकेला feel कर रहे हैं, और किसी से ना कुछ कह पा रहे हैं, ना कुछ समझा पा रहे हैं, ना कुछ बोल पा रहे हैं, राइट, सो ये अकेला पर ना इनको बहुत खाये जा रहे हैं, इन अभी इस situation में फसे हुए है कि किसी को बोल नहीं सकते हैं, कैसे बोलेंगे, किसी को बोल थोड़ी सकते हैं कि क्या चल रहे हैं कि लाइफ के अंदर, right, 10 of pentacles, right, okay, 4 of sword, देखो, 5 of cups, very bad, okay, 5 of pentacles, 5 number बहुत important है, बार बार आ रहा है, ठीक है, 5 number कुछ आप लोगों की लाइफ में important हो सकता है, queen of cups, emotions, very down, and the fool, right, so यह cards आए है, next, see, आपके person के, यहां कही लोगों की life में ऐसा है, कि जो third party है, यह parents भी हो सकते है, family हो सकती है, ठीक है, family है, यह आपके आपके जो partner है, वो married है, already, उनकी family है, जिसकी वज़े से आपके partner आपको commitment नहीं दे रहे हैं, या आप से distance maintain किया हुआ है, right, या फिर यह third party जो है, आप में से कई लोगों की life में parents हो सकते हैं, कि parents ने मना किया हुआ है, parents नहीं मिलने दे रहे है, बिल्कु स्टॉक करके रखा हुआ है, आपके partner पर नजर बना के रखी हुए, कि कहीं आप से मिल तो नहीं रहे है, कहीं आपको बात, तरीके से magic किया हुए, black magic है, कुछ बहुत सारी गलत है, मिया आप दोनों के बीच में यहाँ पर इसने डाली है, right, अगर यह family है, तो भी यहाँ पर आपके partner के कान भरे जाते रहते हैं, पूरा time उनको आपके खिलाफ बढ़काया जाता है, अगर यह husband है, wife है, जो भी है, य वो किसी से express नहीं करते हैं, किसी से कुछ बोलते नहीं है, लेकिन वो चाहते हैं कि third party की situation से यहाँ निकल सकें, क्योंकि यहाँ बहुत जादा इनको depression हो रहा है, बहुत जादा इनको, हालत इनकी खराब हो रही है, मन कहीं लगनी रहा, दिमाग कहीं लगनी रहा, आपकी या ज़रूर से ज़रूर यहाँ पर कार्मिक्स आ रहे हैं, यह दोनों कार्मिक पार्टनर्स हैं, दूसरे के, definitely यहाँ पर कार्मा जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, and third party बहुत जल्द आप दोरों की लाइफ से जाती हुई भी यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही है, and third party के, कार्मिक्स की बात करो, तो यह कार्ड आपको खुद में समझाएगा, कि third party किस कदर यहाँ पर अपनी बुरायों को जेल करके, यहाँ से निकलेगी, ठीक है, जो कुछ भी इसने दूसरों के साथ किया है, जो कुछ भी इसने दूसरों की लाइफ में जहर गोला है, परशान क जाले हैं, वो कही न कही एनरजी इसको वापस बैकफायर करी, अगर इसने ब्लाक मैजिक किया है, तो यह ब्लाक मैजिक इसके पास वापस आएगा, इसकी health भी डाउन है, finances भी डाउन है, इसकी condition बहुत worst होने वाली है, आगे जाकर के, ठीक है, इसको इसके गलतियों का एसा जादा control किया हुए, आपके person को अभी, third party ने बहुत कलेश कराया है, आप दोनों के बीच में, खुशियां आप लोगों से बिल्कुत छीन ली हैं, यहां पर third party ने, ठीक है, और यहां पर काफे कुछ अभी ठीक होता हुआ दिखाई दे रहा है, राइट, यहां पर आपके person अगर देखें तो आपके person definitely यहां पर एक आपके साथ new beginning के लिए आगे बढ़ना चाहते हैं, आप से वापिस से reunion करना चाहते हैं, अगर आप reunion चाहते तो लिखेगा कर्मा, अगर आप move on कर चुके हैं तो लिखेगा move on, और अगर आप लोग new partner manifest कर रहे हैं तो लिखेगा new partner, क्योंकि यहां पर third party जो है न वो बहुत ज़्यादा इसकी हालत खराब होने वाली है, emotions बिलकुल down हो जाएंगे इसके and जो भी इसको problem issues face करने पड़ रहे हैं वो है अकेलापन, ठीक हैं, अगर इनके family हैं बच्चे हैं तो कहीं न कहीं यहां पर आपके person बिलकुल इसको अके साथ वापिस एक निव बिगनिंग करना चाहेंगे, वो चाहेंगे कि सब कुछ ठीक करके आपके साथ वापिस से एक नई शुरुवात कर सके, आपके साथ वापिस से connect हो सके and यह reading उन लोगों के लिए है, जो लोग reunion चाह रहे हैं ठीक है, लेकिन अगर आप लोग कर्मा चा पर backfire हो जाएगा and यह हर तरीके से इसको अकेला पर निसको खा जाएगा, सब इसको अकेला छोड़ देंगे and कहीं न कहीं इसको समझ में आएगा कि इसने दूसरों के साथ क्या किया है, right, so यह थे आज के card, यह थी आज की reading, I hope आपके साथ resonate की होगी, okay, so चलिए, दूसरे deck से हम देखेंगे, क्या है आपके person के दिल में आपको ले करके, क्या है उनकी feelings आपको ले करके, so यहाँ वो भी एक बार देख लेते हैं, क्या है उनकी feelings आपके लिए, क्या कुछ बाकी है, या सब कुछ खतम हो चुका है, okay, the sun, nice, seven of pentacles, राशिया सारी आ गई है, ten of wand, magician, okay, two of sword, see, यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर, देखो, वो चाहते हैं, देखो उन्हें पता है, आप बहुत इमानदार हो आप, आप बहुत जादा लॉयल हो अपने रिष्टों को ले करके, उन्हें ये भी पता है, कि आपने हमेशा ना wait किया है, इनके प्यार का, आपने हमे इनका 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 बहुत लंबा है, आपने जो सपोर्ट किया ना इनको वो चीज इनको अभी समझ में आ रही है, आप और सोलो, ठीक है, थर्ड पार्टी बिल्कुल डेविल है, तो इसी चीज का अभी इनसे ना बोज उठ नी रहे, अभी इसी चीज को सोच के बहुत ठीक है, सही डिरेक्शन में जाते हैं, जाते हैं ऐसी घ्लर डिल्कुल डियरेक्शन लिए, यह चली गई, अब सब कुछ खराब हो गया है, इनको अपना फ्यूचर नहीं दिखाई दे रहा है, यह यहाँ पर बिल्कुल पूशिल हो ना आपके पास आना चाहरे हैं, लेकिन इनके दिल में यहां पर struggle बहुत है, blockages बहुत जादा चल रहे हैं और आपको बहुत जादा manifest करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं आपके साथ चाहते हैं new beginning करना और वही चीज वह manifest करना है अपनी गलतियों का हैसास इनको हो रहा है, इनको clarity आ रही है ठीक है, और यह चाहते हैं कि यह या तो आप इनको approach करो ठीक है, लेकिन आप कर नहीं रहे हो, आप बिल्कुल चुप चाप हो के अपनी जंदिगी पर focus कर रहे हो आप अपनी life में आगे बढ़ रहे हो है ना, तो यहां पर emotional help आपसे मांग सकते है आपके पास अपनी गलतियों को का एसास करने आ सकते है अगर आपको block किया हुआ है, तो आगे आने वाले time में third party situations जब निकलेंगे तो आपको unblock कर सकते हैं ठीक है, पर आपको यह ध्यान जरूर रखना है कि जो एक बार cheating कर रहा है, वो फिर कर सकता है लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं, आपके person change होके आए है आपके person कहीं न के एक बदलाव के साथ आए है और आपको commitment दे रहे हैं तो आप accept कर सकते हैं तो यह आपके हाथ में आप उनको accept करना चाते हैं या नहीं करना चाते हैं तो यह थे आज के card, यह थे आज की reading, I hope आपके साथ resonate की होगी अगर हाँ तो like जरूर कीजेगा, share जरूर कीजेगा ओके, and comment box में claim जरूर कर लीजेगा, जो भी card आप claim करना चाते हैं triple one claim कीजेगा for the new beginnings वर्जंग मली का, universe का, अपने God का thank you करना मत भूलिएगा लिख कर जरूर बताइएगा कि आप इस video को कहां से देख रहे हैं तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए thank you and have a nice day